क्या आप जानते हैं भारत के सबसेज स्वच्छेतम शहर इंदौर को अपनानाम कैसे मिला था? नमुशकार MP pup.news के इसका सेगमेंट के आप जानते हैं में में त्थ्यत्याप सभी का सवाधत करता हूँ आएधे जानते हैं कैसे मिला था इंदौर को अपनानाम माना जाता है कि आठवी सिताबदी में इंदोर पर अपना अधिकार जमाने के लिए बंगाल के पालो, मज्जे के प्रतिहारो और दक्षिन के राजपुतों के बीच में त्रिकोनिय संगर चला था जिसके चलते हैं यहाँ पर कभी पालो का राजपुतों का तो कभी राजपुतों का ऐसे में फिर वह समय आया जब राजपुत के राजपुत राजपुत राजा इंद्र तितिया ने इस त्रिकोनिय संगर्स में जीत दर्च की और इस जीत को यादगार बनाने के लिए उन्होंने यहाँ पर एक शिवाले की स्थापना की जिसका नाम इंद्रे शिवर रखा गया और इसी मंदिर के चलते और इसी मंदिर के चलते शहर का नाम इंद्रपुरी पड़ गया फिर समय बदला और 18 स्थापदी से 18 स्थापदी आई अब इंदरपूरी इंदूर बन चपा था क्योंकि अभी हाँ मराठो का राजवन्स था और मराठी उप्चारन के चलते इंदरपूरी इंदूर बन चुका था फिर समय ने पुना करवड ली और भारत में अंग्रेजों ने अपनी हुकूमत जमाय ली और अंग्रेजी हुकूमत के साथ ही इंदौर का अपना मोजुदा नाम भी मिला कि उनके अंग्रेज जब भी इंदौर बोलने की कुशिश करते थे तो उनकी जुबा से इंदौर निकलता था जो कि देखते ही देखते इंदौर में बदल गया क्या आप जानते हैं कि इस एपिजोड में बस इतने हैं और भी रोचक बाते जानने के लिए देखते रहिए MP News